नमस्कार स्वागताब को जन्याम न्यूज में मैं हूडोईत। राजिस्तान में पाँच विदान सबा सीटों पर उपचुनाव होने हैं। कॉंग्रेज पार्टी के परदेशाथ देज गोवन सिंग डोटासरा ने साब जाहिर कर दिया है कि विदान सबा सीटों पर किसी भी पार्टी से गटबंदन नहीं करेंगे। अगर हम बात करें होट सीट की तो नागोर की खियोशर सिट इस समय होट सीट बनी हुई है। नागोर की में पिछले चार बार की विजयता रही है RLP पार्टी लगातार चार बार उन्होंने जीत हासिल करी है इस बार देखने की बात ये रहेगी कि क्या नागोर के कदावर नेता हनुमान बेनिवाल और RLP पार्टी के पर्मुग अपने ही परिवार के किसी सदेश्यों को वहां से खड़ा करेंगे यानि कि टिगट देंगे या फिर किसी अन्य कारेकरता पर वापस बरोसा जताएंगे हनुमान बेनिवाल की जीत का अंतर कापी कम देखने को मिला उनके सामने थी जोती मिर्दा जिनोंने विजेपी पार्टी में समलित होकर विजेपी पार्टी से टिगट लिया और हनुमान बेनिवाल के सामने चुनाव रड़ा लेकिन उनको हार नसीब हुई दूसरे तरफ हनुमान बेनिवाल का कहना है कि वो भी किसी भी पार्टी से गटबंदन नहीं करेंगे पांचों विदान सबा सीटों पर अपनी पार्टी के कंडिडेट उतारेंगे लेकिन अगर हम बात करें हनुमान बेनिवाल की तो हनुमान बेनिवाल इस समय चुनावी माहोल को देखते हुए कापी सक्रिय नजर आ रहे है खेउसर की सीट इस समय में सेंद लगा पाना कापी मुश्किल नजर आ रहा है किसी भी पार्टी के लिए चाहिए वो विजेपी पार्टी हो चोई कोंग्रेस पार्टी हो अब हम बात करें हनुमान बेनिवाल के भाई नाराण बेनिवाल की तो नाराण बेनिवाल भी कापी सकरिय हो चुके हैं उप चुनाव को देखते भी अब नाराण बेनिवाल क्या किसी भी एक सीट से वो चुनाव लड़ेंगे या फिर वह खियूसर की विदानसभा सीट से च रोसा जताएगी यहां फिर किसी दूसरे चेहरे को मेदान में उतारती भी नजर आएगी फिलाल इस रिपोर्ट में इतना ही देखते रहे जने अन्योज